किसान आंदोलन अब Supreme Court भी बीच में आ गई। Supreme Court ने कमेटी बना दी। कमेटी में से एक जो थे bhupinder singh mann, उन्होंने त्याग दिया कि हम जो है इस कमेटी में शामिल नहीं रहेंगे। आज किसान और सरकार दोनों की वार्ता हुई। वार्ता में आपको क्या लगता है कुछ नतीजा निकलेगा Supreme Court के बीच में आने के बावजूद?
देखिए, एक चीज़ तो स्पष्ट है, नतीजा निकले या ना निकले, पर एक चीज़ स्पष्ट है कि कुछ लोग चाहते हैं समाधान, पर राहुल गांधी और फैंसी ड्रेस फार्मर जैसे योगेंद्र यादव ये चाहते हैं घमासान, इसलिए लौटे फ्रॉम मिलान और अब कर रहे हैं किसानों को परेशान। और मैं इनसे सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ कि राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा आज टूर पे निकले हैं दिल्ली के सड़कों पर घेराव करने राजभवन का। राजभवन का घेराव करने से क्या हासिल होगा मुझे नहीं पता, पर राजभवन का घेराव कर रहे हैं दोनों टूरिस्ट। कल तमिलनाडु गए थे, उससे पहले मिलान में थे। मुझे एक बात बताइए, घेराव किस बात का कर रहे हैं? और वो कह रहे हैं प्रधानमंत्री, दो तीन आदमी का प्रधानमंत्री ऐसे कानून ले आया। अरे भाई, आपके 2019 के मैनिफेस्टो में क्या छपा है? अरे भाई, एसेंशियल कमोडिटी एक्ट पहले हटाने की मांग किसने की थी? अरे भाई, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की तो आपने वाहवाहियाँ लूटी 2007 में, भूपिंदर हुड्डा की कमेटी रिपोर्ट है 2010 की। तो आप करें तो चमत्कार, दूसरे करें तो गुनहगार। मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ कि आज सरकार कंसीलिएशन चाहती है, बातचीत चाहती है, डायलॉग चाहती है, और ये लोग धरना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि जैसे वॉशिंगटन डीसी में जो दृश्य आपने देखे कैपिटल हिल के, वैसे ऐसा माहौल क्रिएट किया जाए कि 26 जनवरी को जब पूरा देश और दुनिया देख रहा होगा दिल्ली को, तब वहाँ पर जवान बनाम किसान हो जाए। ये चाहते खून खराबा हो जाए, और इसलिए Supreme Court में भी इनको भरोसा नहीं। और ऐसी बातें, ऐसे ताने मारे इन्होंने कि भूपिंदर मान जैसे वरिष्ठ व्यक्ति को भी इस कमेटी को छोड़ना पड़ा। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, जो लोग सवाल उठाते हैं इनकी नैतिकता पर, इनके बायस पर, तो मुझे एक बात बताइए, अशोक गुलाटी को 2011 में तो यूपीए ने सीएसीपी बनाया था, तो वो बायस, और योगेंद्र यादव जो बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ते वो किसान, हनन मोल्ला जो 15-20 साल एमपी रहे लेफ्ट के, वो वो किसान, और ये बायस्ड, किस तरीके की बातचीत है ये?
लेकिन सर ये भी अफवाह उड़ाई जा रही है, या फिर आप ये कहिए कहीं ना कहीं इसमें सच्चाई भी हो, क्या पता, कि bhupinder singh mann को धमकियां मिल रही थी खालिस्तान के तरफ से, खालिस्तानी एजेंडे चलाने वाले लोगों की तरफ से धमकियां दी जा रही थी कि भैया पंजाब के हो, इन सब चीज़ों से दूर रहो, कमेटी से अपना इस्तीफा दे दो, नहीं तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं।
ये देखिए, इस पर तो वो स्पष्टीकरण दे सकते हैं, पर मैं ज़रूर कहूँगा कि दबाव, धमकी और जिस तरीके का माहौल पैदा किया गया, Supreme Court ने अपने हद से ज़्यादा जाकर किसानों की बातों को सराहकों पर रखते हुए कानूनों के अमल होने पर स्टे लगा दिया। उन्होंने एक कमेटी गठित की, चार उसमें एक्सपर्ट्स रखे, और उसके बावजूद Supreme Court इसकी देखरेख कर रहा है, उसके बावजूद भी आपको संतुष्टि नहीं है, आप कहते हैं Supreme Court कौन होता है फैसला करने वाला? बाकी के समय तो आप Supreme Court के लिए नाच रहे थे कि हर मामले में Supreme Court आ जाए, 370 पर, सीए पर, तो आप शाहीन बाग पर भी चाह रहे थे। दरअसल दिक्कत यह है कि शाहीन बाग वाला वायरस कि माई वे और हाईवे, हम सरकार Supreme Court देश के माथे पर बंदूक रखेंगे। हम चाहते हैं कि जब तक बिल वापसी ना हो घर वापसी नहीं होगी, और हम ऐसे माहौल को पैदा कर देंगे कि जो भी एक नैतिकता के आधार पर, चाहे मान जी हो चाहे वो बाकी के पैनलिस्ट हो कमेटी के, उन पर ऐसा दबाव बन जाए खालिस्तानी का या अलग लोगों का कि उनको छोड़ कर जाना पड़े, ताकि ये डिस्कशन ही डिरेल हो जाए।
ठीक है सर, अभी आपने सुना होगा Supreme Court ने भी ये बात कही, जो लास्ट जो Supreme Court की, जब Supreme Court में बात कही कि महिलाएं और बच्चे इस प्रदर्शन से बाहर हो जाएं, उनके और बुजुर्ग जो है इस प्रदर्शन से चले जाएं, एक तरीके का कंसर्न दिखाया Supreme Court ने आंदोलनकारियों की तरफ। लेकिन वहीं जो राकेश टिकैत हैं वो ये बात बोल रहे हैं कि अब दस हज़ार जो है बीस हज़ार बीस हज़ार महिलाएँ ट्रैक्टर चलाएंगी और छब्बीस जनवरी को परेड निकालेंगी और करीबन दस करोड़ जो ट्रैक्टर हैं वो प्रदर्शन करेंगे। क्या कहिएगा सर?
अच्छी बात है, राकेश टिकैत जी बहुत बड़े नेता है, दो तीन बार चुनाव लड़ चुके, दो तीन बार, दो बार असेंबली का और एक बार लोकसभा का, डिपॉजिट जब्त हो गई थी उनकी।
हाँ। हाँ।
अभी अगर उनमें उतनी क्षमता आ चुकी है तो मेरा उनसे केवल इतना सुझाव है, ये सारी महिलाओं को, इन लोगों को यहाँ पर परेशान करने से अच्छा क्यों ना आप इनको अपना वोट बैंक बनाकर 2024 में मोदी जी को पूरी तरह से हरा दीजिए ना आप, कोई दिक्कत की बात नहीं।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात, महिलाएं आएंगी आपकी लड़ाई लड़ेंगी, बुजुर्ग आएंगे आपकी लड़ाई लड़ेंगे, बाकी लोग आएंगे आपकी लड़ाई लड़ेंगे, ठंड में रहेंगे, सोएंगे ठंड में, सड़कों पर सोएंगे। ये रात को ये so called fancy dress farmer निकल कहाँ जाते हैं?
जी।
मुझे तो कभी पता नहीं चला अभी तक कि सिंघू बॉर्डर पर कोई सो रहा है इनका नेता, या ये टिकरी पर सो रहा है, या गाजीपुर पर सो रहा है। इनका मतलब रात को आठ नौ बजे के बाद कौन सा कंबल लेकर कहाँ अच्छे हीटर के सामने कौन से गेस्ट हाउस में रुके हैं, उसका भी थोड़ा खुलासा कीजिए।
हम्म। हम्म।
तो जो आ रहे हैं उनको पता चले कि उनकी रात की व्यवस्था कहाँ हो रही है, कौन से गेस्ट हाउस में हो रही है, करना चाहिए।
अभी आपने कहा जब मैं आपसे बात कर रही थी कि कांग्रेस ने ये पूरा का पूरा मतलब एक षड्यंत्र मचा बना दिया है कि कैसे जिस तरीके से वॉशिंगटन डीसी में हुआ, कैपिटल हिल का हाल हुआ, वही ये छब्बीस जनवरी को करना चाहते हैं। तो क्या आप इस बात को सर सपोर्ट करते हैं पूरी तरीके से? थोड़ा इसको विस्तार।
हाँ हाँ, इसको विस्तार से बताता हूँ ना।
हाँ।
वो कैपिटल हिल वाले क्या थे?
हाँ।
कैपिटल हिल वाले वो थे जो लोकतंत्र में विश्वास नहीं रखते।
हाँ।
कैपिटल हिल वाले वो है जो कहते हैं कि प्रक्रियाएं गलत है संवैधानिक और लोकतंत्र की, और यही राग कौन अलाप रहा है 2014 से? हम चुनाव हारे तो ईवीएम खराब, हम चुनाव हारने के बाद ईसी के पास चले गए, ईसी ने हमारी नहीं सुनी तो ईसी खराब, हम चुनाव जीते तो ईसी ठीक, ईवीएम ठीक, हमारा केस हार गया तो Supreme Court खराब, हम केस जीत गए तो Supreme Court अच्छा।
हम्म।
तो ये जो कंडीशनल कमिटमेंट टू डेमोक्रेसी, जिस तरीके का रवैया उन कैपिटल हिल वालों ने अपनाया, वहाँ पे वो ट्रंप सपोर्टर है, यहाँ पे वो राहुल सपोर्टर है, दोनों सेम ही है, सेम ही है। और ये चाहते भी वही है कि मोदी विरोध में देश विरोध हो, देश की बदनामी हो, देश की छीछी हो, ताकि वो अपनी राजनीतिक फसल उगा सके उस पर।
हम्म। ठीक है सर, ये आखिरी सवाल इस मुद्दे पे पूछूंगी कि अब क्या लगता है, Supreme Court ने भी आके अगुवाई करी, कमेटी बनाई, कमेटी से एक इंसान इतना परेशान होगा कि उन्होंने इस्तीफा ही दे दिया, हट गए उस कमेटी से, लेकिन अभी भी जो आंदोलनकारी हैं वो इस बात पे अड़े हुए हैं कि हम वापस नहीं जाएंगे, चाहे सरकार हमारे सामने कुछ भी मांगे रखे, लेकिन हम कानून वापसी से मतलब पहले नहीं जाएंगे और छब्बीस जनवरी को प्रदर्शन भी करेंगे।
मैं आपके माध्यम से उन लोगों से कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ और देश के पूरे किसानों से सवाल पूछना चाहता हूँ।
जी।
ये चंद मुट्ठी भर किसान, चंद मुट्ठी भर इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि दो लाख या मान लो तीन लाख भी अगर मैं आंकड़ा लगा लूँ तो देश में बीस करोड़ किसान में से तीन लाख तो मतलब एक फीसद, आधा फीसद भी नहीं हुआ।
हम्म।
आप किसान और बाकी के किसान नॉट किसान, जो किसान इस कानून का समर्थन कर रहे हैं, जो सत्तर ऑर्गेनाइजेशन ने ये लिखित में दिया है कि हम इन कानूनों को लागू करना चाहते हैं, जो पंद्रह बड़ी गुट है जिनके पास साढ़े चार करोड़ पाँच करोड़ की मेंबरशिप है, जिन्होंने समर्थन किया है, वो किसान नहीं। जो किसान इन कानूनों का फ़ायदा उठा रहे हैं वो किसान नहीं। एमएसपी केवल छः फीसद किसानों को मिलती है, चौरानवे फीसद को तो एमएसपी मिलती नहीं है, वो किसान नहीं। तेईस फसलों के अलावा किसानों को एमएसपी नहीं मिलती, जो बाकी फल सब्जी उगा रहा है वो किसान नहीं। केवल आप किसान और बाकी कौन? बाकी सब। तो मैं केवल इतना कहना चाह रहा हूँ, क्या जोर ज़बरदस्ती करके आपसे कहा जा रहा है कि मंडी छोड़कर बाहर जाओ? नहीं, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है। जाना है तो जाओ, मत जाओ, विकल्प दिया जा रहा है। अगर आपको नहीं इस्तेमाल करना ये कानून तो मत कीजिए इस कानून का इस्तेमाल। पर जिनको करना है, जैसे महेंद्र सिंह टिकैत जी कहते थे कि हमें मंडी की मोनोपोली से आज़ादी दिलाओ, जिनको करना है वो करे। जो महाराष्ट्र के शेतकरी संगठन है जिन्होंने आंदोलन चलाया मंडी में, जिस तरीके से कमीशन एजेंट करते हैं काम अपना, पी साईनाथ जैसे बड़े विशेषज्ञ ने इस पर आर्टिकल लिखा है, उन किसानों की आवाज़ को नहीं सुनेंगे। ये कैसा लोकतंत्र है कि मैं जो तय करूंगा वही होगा और बाकी जो तय करेंगे वो उसके कोई अहमियत नहीं। तो मैं सिर्फ उनसे इतना कहना चाहूँगा कि आप किसान के नाम पर मत करो घमासान, कराओ समाधान, वरना देश होगा परेशान और फिर होगा आप ही का नुकसान।
ठीक है सर, ये आखिरी सवाल पूछूंगी आपसे बस कि 26 जनवरी को अगर वैसा कुछ प्रदर्शन जैसा ये कह रहे हैं कि हम जो है इंडिया गेट के बाहर जाके हम पूरा प्रदर्शन एक तरफ जवान करेंगे, एक तरफ किसान करेंगे, एक ये हिस्ट्री जो हिस्ट्री में लिखा जाएगा, सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा कि किसानों ने भी प्रदर्शन किया, उधर जवान परेड कर रहे थे, क्या कहिएगा सर इस पर?
काला अध्याय लिखा जाएगा कि 26 जनवरी को जब किसान का बेटा जवान अपनी मेहनत से देश का नाम गौरवान्वित करने के लिए पूरी दुनिया के सामने परेड निकाल रहा था, तो उसकी परेड में उसकी सुरक्षा में खलल डालने वाला कोई पाकिस्तानी नहीं था, बल्कि कुछ चंद फैंसी ड्रेस किसान थे जो अपनी मोदी विरोधी राजनीति के चलते केवल और केवल देश के इतने बड़े दिन पर भी एक सिर्फ पॉलिटिकल ड्रामा करना चाहते थे।
जी बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपनी सारी बातों को हमारे चैनल के माध्यम से सबके बीच रखने के लिए। धन्यवाद।